जय हिंद। esmartereveryday channel में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आप देख रहे हैं, मैं आपको इस वीडियो में भारत निर्वाचन आयोग यानी कि election commission of India में डाटा एंट्री ऑपरेटर की वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, जैसे कि आपके सामने दिख रहा है, ये ECI की ऑफिशियल वेबसाइट है यानी कि election commission of India. ठीक है, इसकी जो वेबसाइट की लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से आप डायरेक्ट इसकी वेबसाइट पे विजिट कर पाएंगे। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे। नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं टेंडर एंड वैकेंसी के बारे में यहाँ पर एक कॉलम शो हो रहा होगा। ठीक है, यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे। ठीक है, यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए ऐसा इंटरफेस आपको दिखेगा। ठीक है, और यहाँ पर नीचे आएंगे, यहाँ पर लिखा गया है filling of post of DEO grade D, DEO grade B, DEO grade A, ऐसा करके, और इस पर आप क्लिक करेंगे। ठीक है, इस पर क्लिक करने के बाद ऐसा आपके पास इंटरफेस दिखेगा। ठीक है, और यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखिए, और ये दस आठ दो हज़ार बीस को ये लागू जारी किया गया था ये नोटिफिकेशन। ठीक है, और चलिए मैं एक एक करके इसके बारे में बताता हूँ कौन कौन सी क्राइटेरिया क्या रखा गया है और कौन कौन से इसके लिए एलिजिबल है, कौन कौन से बंदे अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए सीरियल नंबर वन में लिखा गया है data entry operator DEO grade D की वैकेंसी निकाली गई है। इसमें क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर bachelor degree in computer computer science में मांग रखा है। ठीक है, और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाले भी भर सकते हैं। ठीक है, और वहीं देखिए, और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सिक्स ईयर का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। ठीक है, और आपको लेवल फाइव के तहत आपको वेतन दिया जाएगा। ठीक है, और साथ ही साथ आपको पंद्रह सौ से कम आपका जो पर घंटे का जो स्पीड है वो उससे कम नहीं होना चाहिए डाटा एंट्री का। ठीक है, पंद्रह पंद्रह वर्ड्स के से कम नहीं होना चाहिए पर आवर। ठीक है, ये रखा गया है। सेकंड बात करें तो यहाँ पर देखिए data entry operator DEO grade B की निकाली गई है। इसमें ट्वेल्थ पास मांगा गया है विथ मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के साथ। ठीक है, वहीं स्पीड की बात करें तो सेम स्पीड इसकी भी मांगी गई है, एक घंटे में पंद्रह सौ। ठीक है, और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी पाँच ईयर का सर्विस एक्सपीरियंस मांगा गया है। ठीक है, और लेवल फोर के तहत आपको सैलरी दी जाएगी। ठीक है, वहीं थर्ड बात करें तो यहाँ पर लिखा गया data entry operator DEO grade A की, यहाँ पर officer under the central government holding analogous post of regular basic के हिसाब से यहाँ पर दिया जाएगा। ठीक है, और यहाँ पर आप सब पढ़ सकते हैं। लास्ट डेट की फॉर्म की बात करें तो पच्चीस नौ दो हज़ार बीस है। ठीक है, इसको आप पूरा देख सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर कॉर्नर में आएंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा गया है डाउनलोड this file. Click करने के बाद आपको ये फाइल दिखेगी। ठीक है, ये जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है ये भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ठीक है, चलिए वीडियो कैसी लगी ये ज़रूर बताना। किसी प्रकार की कोई भी क्वेरी हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। ठीक है, और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए डेली गवर्नमेंट जॉब अपडेट पाने के लिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद।